हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel pharma MCQ hub पे। दोस्तों upcoming pharmacist exam की प्रिपरेशन की जो सीरीज मैंने स्टार्ट की है, आज फार्मास्यूटिक्स पार्ट थ्री पर हम लोग डिस्कस करेंगे, जिसमें 25 एमसीक्यू होंगे। तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके रखिए, क्योंकि फार्मा रिगार्डिंग जो भी अपडेट आती है मिल, आपको मिलती है इस चैनल पे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है friends, edible oil is used for. Edible oil किसके लिए यूज किया जाता है? Lubricant, shining agent, anti dusting compound, none of these above. तो यहाँ पर आपका राइट आंसर सी होगा friends, lubricant, sorry edible oil जो होता है वो डस्टिंग एंटी डस्टिंग कंपाउंड के रूप में यूज किया जाता है। सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट होगा। नेक्स्ट हमारा दूसरा क्वेश्चन है friends, filter aid is. Filter aid क्या होता है? केसिकोर होता है, टाल्क होता है, चारकोल होता है, ऑल ऑफ these above. तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो आपका राइट आंसर होगा आंसर डी होगा फ्रेंड्स। जो केस फिल्टर एड जो है केसिकर भी होता है, ठीक है, टाल्क भी होता है और चारकोल भी होता है। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका जो है डी होगा, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, mottling in tablet due to. जो टेबलेट में मॉल्टिंग हो जाती है वो किसकी वजह से होती है? पुअर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डाई, जो <clears throat> रंग होता है उसका डिस्ट्रीब्यूशन सही से ना होना, माइग्रेशन ऑफ डाई, माइग्रेट होना डाई का, दोनों की वजह से या नन किसी की वजह से नहीं। तो इसमें जो हमारा राइट आंसर होगा फ्रेंड्स वो सी होगा, दोनों की वजह से ऐसा हो जाता है, ठीक है। पुअर डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डाई और माइग्रेशन ऑफ डाई दोनों की वजह से जो मॉल्टरिंग टेबलेट में हो जाती है। और यूपीएनएचएम के एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, तो आप लोग इसे याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, micro crystalline micro crystalline cellulose is used as. जो माइक्रो क्रिस्टलाइन सेलुलोज होता है वो किसके लिए यूज किया जाता है? डिलीवेंट में, डिसइंटीग्रेंट में, वाइंडर में, ऑल ऑफ these above. तो यहाँ पर फ्रेंड जो आपका राइट आंसर डी होगा, ठीक है। माइक्रो क्रिस्टलाइन जो सेलुलोज होता है उसे हम डिलीवेंट में भी यूज करते हैं, ठीक है, डिसइंटीग्रेंट में और बाइंडर, ऑल ऑफ these above. यहाँ पर आपका राइट आंसर जो है फ्रेंड्स डी होगा, ठीक है, ऑल ऑफ these above यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, Maillard reaction is related to. Maillard reaction होती है वो किससे रिलेटेड है? डाइल्यूएंट से है, बाइंडर से है, डिसइंटीग्रेंट है, सर्फेक्टेंट। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका डाइल्यूएंट होगा, ठीक है, ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल आपका <coughs> राइट होगा। सॉरी फ्रेंड्स, मेलार्ड रिएक्शन जो है डाइल्यूएंट से रिलेटेड होती है। देखिए मैं आप लोगों से फिर से बता रहा हूँ, इसके नोट्स बनाते रहिए जो आपको लास्ट टाइम बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगे, ठीक है। तो इसके नोट्स बनाते रहिए और मैं पीडीएफ, टेलीग्राम और व्हाट्सअप दोनों ग्रुप में भेज रहा हूँ। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो आप व्हाट्सअप और टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कीजिए और जल्दी ज्वाइन कीजिए। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है size reduction of heat sensitive material is done by. जो हीट सेंसिटिव मटेरियल होते हैं उनका साइज रिडक्शन हम कैसे करते हैं? बाल मिल से, फ्लूइड एनर्जी मिल से, कटर मिल से, हेमर मिल से। तो यहाँ पर चलिए हम राइट आंसर देख लेते हैं। राइट आंसर हमारा फ्रेंड्स बी होगा, ठीक है। है, जो है फ्लूइड एनर्जी मिल से जो ला, जो हीट सेंसिटिव होते हैं मटेरियल उनको हम उनका साइज रिडक्ट करते हैं, ठीक है। बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, isotonicity can be adjusted by. Isotonicity है किसके द्वारा एडजस्ट की जाती है? Sodium chloride equivalent method, freezing point dispersion method और बोथ नन ऑफ these above. तो चलिए हम राइट आंसर देख लेते हैं। हमारा राइट आंसर फ्रेंड्स सी होगा, ठीक है। सी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट होने वाला है। आ, जो सोडियम क्लोराइड इक्विवेलेंट मेथड और फ्रीजिंग पॉइंट डिप्रेशन मेथड दोनों के द्वारा आइसोटोनिसिटी जो है एडजस्ट की जाती है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, bactericidal endotoxin test is use to determine. जो बैक्टीरिसाइडल, बैक्टीरिसाइडल क्या होता है, क्या होते हैं जो बैक्टीरिया को किल करते हैं, और स्टेटिक जो बैक्टीरिया की ग्रोथ रो, को रोकते हैं, ग्रोथ को कम करते हैं। Bactericidal endotoxin test is use to determine sterility, foreign particulate, impurities, none. तो यहाँ पर राइट आंसर आपका इम्प्योरिटीज होगा फ्रेंड, ठीक है। जो है बैक्टीरिसाइडल एंडोटॉक्सिन टेस्ट जो है स्टेरिलिटी को डिटरमाइन करने के लिए किया जाता है। ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, और ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, इमल्सन सार। इमल्सन क्या होते हैं? हेट्रोजीनियस सिस्टम होता है, बाईफेजिक सिस्टम होता है, डिस्पर्स सिस्टम होता है, ऑल ऑफ these. तो यहाँ पर राइट आंसर आपका ऑल ऑफ these एवं होगा, ठीक है। इमल्सन की ये डिफिनेशन है जिसे हम पढ़ते हैं फ्रेंड्स, जो है इमल्सन क्या होते हैं, तो हेट्रोजीनियस सिस्टम होता है, ठीक है। बाईफेजिक होती है, जो इमल्सन होता है वो बाईफेजिक लिक्विड डोजेज फॉर्म होती है, और डिस्पर्स सिस्टम होता है जो डिस्पर्स मीडियम में डिस्पर्स पार्टिकल्स जो हैं जो प्राकृतिक उसमें घुले होते हैं डिस्पर्स मीडियम में, डिस्पर्स पार्टिकल्स। तो आपका राइट आंसर यहाँ पर डी होगा। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, dental caries is characterised by. Dental caries मतलब डेंटल कैरीज का क्या मतलब है, यहाँ पर डिफिनेशन पूछी है। Decalcification of tooth and foul mouth odour, stains from teeth, tooth cancer, moulted enamel. तो यहाँ पर राइट आंसर फ्रेंड्स आपका ए होगा, ठीक है। जो डेंटल, डेंटल कैरीज होती हैं वो decalcification of tooth and foul and foul mouth odour के द्वारा हम इसे कैरेक्टराइज्ड करते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड हमारा, sedimentation technique is used for. Sedimentation technique किसके लिए यूज की जाती है? साइज सेपरेशन के लिए, साइज रिडक्शन के लिए, डिस्टिलेशन के लिए, और लास्ट है हमारा डीकैल्सिटेशन में, डीकैल्सिटेशन में। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका साइज सेपरेशन होगा। और सेडिमेंटेशन फ्लॉकुलेटेड डीफ्लॉकुलेटेड सस्पेंशन में होता है। फ्लॉकुलेटेड सस्पेंशन में डी सेडिमेंटेशन लो होता है और डीफ्लॉकुलेटेड सस्पेंशन में सेडिमेंटेशन हाई होता है। ये लोग, ये बात आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, filter aid is used in. Filter aid किसके लिए यूज किया जाता है? इंक्रीज पोरोस्पोरिटी, पोरोस्पोरिटी और इंक्रीज पोर साइज। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका जो है फ्रेंड्स ए होगा, ठीक है। इंक्रीज पोरोसिटी में फिल्टर एड का यूज किया जाता है, तो आप लोग इसे याद रखेंगे। ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, rate to filtration can be increased by. Rate of filtration किसके द्वारा इंक्रीज की जा सकती है? Increase surface area, increase temperature of liquid, decrease in viscosity of liquid, all of these above. तो चलिए हम राइट आंसर अपना देख लेते हैं। राइट आंसर हमारा डी होगा, ठीक है। रेट ऑफ सेडिमेंटेशन जो है इंक्रीज सरफेस एरिया को भी इंक्रीज करने से इंक्रीज होगी, ठीक है। अगर आप टेम्परेचर, लिक्विड के टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं तब भी इंक्रीज होगा, और अगर विस्कोसिटी जो लिक्विड है उसकी विस्कोसिटी को कम करते हैं, डिक्रीज कम करना, ठीक है, तो भी कम होगा, तो भी इंक्रीज होगी। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका जो है डी होगा, ठीक है फ्रेंड्स, डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट होगा। देखिए बहुत से स्टूडेंट्स कमेंट करते हैं कि सर यूपी एनएचएम का रिजल्ट कब आएगा और कट ऑफ कितनी जाएगी। देखिए एक ही टॉपिक पर बार बार बात करने से व्यूज बढ़ाने सा मेरा कोई ये मोटिव नहीं है, ठीक है। मैंने आप लोगों को बता दिया है। हाँ, जैसे ही रिजल्ट आएगा उसके तुरंत अपडेट आपको हमारे चैनल पर दी जाएगी और कट ऑफ से रिलेटेड उसके बाद ही वीडियो आएगी, क्योंकि मैं जो है जब अपना यूट्यूब ओपन करता हूँ, देखता हूँ तो पता नहीं कितने आ गई कट ऑफ, देख लीजिए इतने नंबर वाले के लिए। देखिए ऐसा कुछ नहीं है, जब तक आप लोगों का रिजल्ट नहीं आएगा तब तक जो है आ, कोई भी वीडियो बना रहा है तो वो समझिए अपना व्यूज लेने के लिए बना रहा है। आपका रिजल्ट आ जाए उसके बाद कट ऑफ से रिलेटेड मैं वीडियो भी बनाऊंगा, ठीक है, अपलोड करूंगा, जिससे आप लोग जो है आराम से देखना और अपना अनुमान लगा लेना, ठीक है। नेक्स्ट, तो यहाँ से हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है hydrolytic resistant test is used to classify. जो हाइड्रोलाइटिक रेसिस्टेंट टेस्ट है वो किसके क्लासिफिकेशन में यूज किया जाता है? ग्लास के, प्लास्टिक के, रबड़ के, ऑल ऑफ these above. तो चलिए हम राइट आंसर देख लेते हैं। हमारा राइट आंसर ग्लास होगा फ्रेंड्स, ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट होगा, ठीक है। हाइड्रोलाइटिक रेसिस्टेंट टेस्ट ग्लास के आइडेंटिफिकेशन में यूज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, thermolabile substances can be sterilised by. जो थर्मोलाइबल सबस्टांसेस होते हैं वो किसके द्वारा स्टेरिलाइज किए जाते हैं? थर्मोलाइबल क्या होते हैं फ्रेंड्स? जो हीट के प्रति सेंसिटिव होते हैं, ठीक है, जिन्हें मतलब हीट, उन्हें हीट से, से सेंसिटिव, सेंसिटिविटी होती है, वो हीट में रखने से बेकार हो जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं, डैमेज हो जाते हैं। तो इसका आ, हम ऑप्शन देख लेते हैं friends, moist heat sterilisation, dry heat, membrane filter, none. तो देखिए यहाँ पर राइट आंसर आपका मेम्ब्रेन फिल्टर होगा, ठीक है, जो है सी ऑप्शन यहाँ पर राइट होगा। मॉइस्ट हीट स्टेरिलाइजेशन से क्वेश्चन यूपी एनएचएम में पूछा गया था, ड्राई हीट स्टेरिलाइजेशन से भी पूछा गया था, ठीक है। तो जो dry heat sterilisation, moist heat, radiation और मेम्ब्रेन फिल्टर, इन सब का जो स्टेरिलाइज, पूरा स्टेरिलाइजेशन है वो आप लोग अच्छे से पढ़ के तैयार करें, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, zeta potential is used for evaluating. Zeta potential किसके इवेल्युएशन में यूज किया जाता है? सस्पेंशन के, सिरप, लोशन, ऑल ऑफ these. तो आप लोग क्या करते हैं फ्रेंड्स, जैसे ही ऑल ऑफ these answer देखा टिक कर दिया, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, आप लोग जो है पूरा पढ़ के जाइए, क्योंकि आप तो जो सेंट्रल लेवल के एग्जाम हो गए उनमें एक बटा तीन की निगेटिव मार्किंग भी होगी, इसीलिए वही क्वेश्चन को आप लोग कीजिए जो आप लोगों को पता हो, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका जो है ए होगा, ठीक है। सस्पेंशन में जीटा पोटेंशियल का यूज किया जाता है सस्पेंशन की इवेल्युएटिंग में, पहचानने में। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, principle of moist heat sterilisation. Moist heat sterilisation का प्रिंसिपल क्या है? डीएनए डिस्ट्रक्शन में, protein coagulation, destruction of nucleus, all of these. तो यहाँ पर राइट आंसर आपका प्रोटीन कोगुलेशन होगा, ठीक है। मोस्ट हीट स्टेरिलाइजेशन का जो प्रिंसिपल है प्रोटीन कोगुलेशन होता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, class hundred facilities required for the preparation of. जो क्लास हंड्रेड की फैसिलिटीज है वो किसकी प्रिपरेशन में रिक्वायर होती है? पेरेंटल, ऑप्थेल्मिक, बोथ, नन। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका बोथ होगा, ठीक है। जो क्लास हंड्रेड की फैसिलिटीज होती है वो पेरेंटरल और ऑप्थेल्मिक ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन दोनों के लिए रिक्वायर्ड होती है, ठीक है। पेरेंटरल जिन जिन्हें हम इंजेक्शन देते हैं आई वी, I am हो गया, ठीक है, और ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन तो आप लोग जानते हैं फ्रेंड्स।
नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, और काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी चर्चित क्वेश्चन है और काफ़ी कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है। इसे आप लोग ध्यान से प-, देखना और जो है अच्छ-, अच्छे से इसे समझना। Cold cream is an example of, cold cream किसका एग्जाम्पल है? Oil in water emulsion, water in oil emulsion, both. तो यहाँ पर राइट आंसर आपका बी होगा friends, oil in, sorry water in oil type emulsion होता है कोल्ड क्रीम, ठीक है। तो आप लोग इसे अच्छे से याद रखेंगे कोल्ड क्रीम को। अ, ये थोड़ा, अ, बड़ा क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये, अ, एग्जाम में पूछा गया था, तो मैंने सोचा इसे भी रख लें, तो आप लोग इसे मतलब देख के घबराना मत, मैं इसे एक्सप्लेन कर देता हूँ और अच्छे से आप लोगों को बता दूंगा। तो हमारा है what quantity of 95% and 45% weight by weight alcohol are to be mixed to make eighty, eight hundred M L of 65% weight by weight alcohol. देखिए जो क्वांटिटी दी है इन्होंने 95% और 45% वेट बाई वेट की अल्कोहल, उन्होंने बोला इसे मिक्स करना है और एक 800 एम एल, अ, का, अ, प्रिपरेशन बनानी है आपको जिसमें 65% वेट बाई वेट अल्कोहल हो। तो हम किस क्वांटिटी को लेंगे? तो फ्रेंड्स इसके आंसर मैं आप लोगों को, अ, डायरेक्ट बता देता हूँ, इसका आंसर भी होगा, ठीक है। इसमें हम तीन सौ बीस M L, three hundred twenty M L जो है आप 95% लेंगे, ठीक है। थ्री हंड्रेड, अ, ट-, अ, जो है three hundred twenty M, अ, एम एल आप 95% का लेंगे एंड 480 एम एल आप 45, अ, परसेंट का लेंगे, ठीक है, अल्कोहल का। तो ये हमारा जो है 800 एम एल का 65% वेट बाय वेट अल्कोहल बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर आप लोगों का बी होगा, ठीक है, बी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट होगा। मैं एक बार इसे फिर से आप लोगों को जो है क्लिक कर देता हूँ, बी आंसर यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट होगा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन थोड़ा याद करने वाला है, तो आप लोग इसे जो है याद कर लेना। अ, मैं पीडीएफ तो दे ही दूंगा आपको। Next, the role of borax in cold cream. जो बोरेक्स होता है, अ, बोरेक्स बी ए टू ओ सेवन, तो उसका जो है रोल क्या पूछा है कोल्ड क्रीम में इन्होंने, मतलब उसका यूज पूछा है कोल्ड क्रीम में। एंटी माइक्रोबियल एजेंट होता है, ठीक है, to provide fine particle to polish skin, in situ emulsifier, emulsifier और एंटीऑक्सीडेंट। तो यहाँ पर राइट आंसर इमल्सीफर होता है, ठीक है, वो एक इमल्सीफर होता है, मतलब जो, अ, oil in water, water in oil immiscible होते हैं, उन्हें मिसिबल बता-, बनाता है, ठीक है, इमल्सीफायर का काम करता है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, purity of, uh, water can be assigned by determining one of its following property, uh, instrumentally. तो प्योरिटी ऑफ वाटर किसके द्वारा, अ, जो है डिटरमाइन की जाती है, कौन सी प्रॉपर्टीज के द्वारा? पीएच, रिफ्रैक्टिविटी, विस्कोसिटी, कंडक्टिविटी। तो राइट आंसर यहाँ आपका कंडक्टिविटी होगा, डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, which of the following is commonly used bulking agent in the formulation of freeze dried low loose drug product. जो फ्रीज ड्राइड प्रोडक्ट होते हैं उनमें किस प्रकार के बल्किंग एजेंट का यूज किया जाता है? सोडियम क्लोराइड का, मैनिटोल का, स्टार्च का, एच पी एम सी का। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका एच पी एम सी होगा और एच पी एम सी की फुल फॉर्म मैंने आप लोगों को कल बताई थी, ठीक है। तो आप लोग आई होप आप लोगों को याद होगी। तो चलिए फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता देता हूँ, hydroxy propyl methyl cellulose H P M C की फुल फॉर्म होती है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, which filter can not be used for the preparation of tablet for amino containing basic drug to avoid decoloration of the tablet. देखिए यहाँ पर आप लोगों से पूछा है कि ड्रग्स के डीकलराइजेशन, सॉरी टेबलेट के डीकलराइजेशन से बचने के लिए किस प्रकार के फिल्टर का यूज नहीं किया जाता है। D calcium, di calcium phosphate, microcrystalline cellulose, starch, lactose. तो यहाँ पर राइट आंसर आप लोगों का लैक्टोज होगा, डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट होगा। और हमारा लास्ट, आज का लास्ट क्वेश्चन है friends, the healing agent is used in hand cream is. जो हैंड क्रीम होती है उसमें कौन से हीलिंग एजेंट का यूज किया जाता है? Soft paraffin, urea, beeswax, tryl alcohol. तो यहाँ पर राइट आंसर आप लोगों का ए होगा, ठीक है। सॉफ्ट पैराफिन का यूज हीलिंग एजेंट के रूप में किया जाता है हैंड क्रीम में। तो फ्रेंड्स ये आज के हमारे टॉप 25 एमसीक्यू थे फार्मास्यूटिक्स के। तो फार्मास्यूटिक्स के लगभग क्वेश्चन मैंने आप लोगों को करा दिए हैं और एक वीडियो फार्मास्यूटिक्स की और आएगी और उसके बाद हम जो है न्यू सब्जेक्ट को स्टार्ट करेंगे। कल एक वीडियो आएगी, उसके बाद हम न्यू सब्जेक्ट को स्टार्ट करेंगे जब आप लोगों के पास हंड्रेड क्वेश्चन हो जाएंगे। और हंड्रेड क्वेश्चन का आप लोग अच्छे से प्रिपेयर कर लेंगे और नोट्स बना लेंगे जो फार्मास्यूटिक्स के टॉप टॉप रिलेट जो है एमसीक्यू हैं, ठीक है, ये पूछे ही पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो आप लोग इसके इसे अपने नोट्स में ज़रूर नोट करना और पीडीएफ मैं आप लोगों को टेलीग्राम और जो है व्हाट्सएप ग्रुप दोनों पे प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो दोस्तों अगर आपने चैनल को शेयर नहीं किया है तो शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि pharmacist की प्रिपरेशन जो भी कर रहा है, चाहे सेंट्रल लेवल पे हो चाहे स्टेट लेवल पे हो, अगर उस स्टूडेंट के पास तक ये चैनल जाएगा तो उसे इससे बहुत हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो, इस चैनल पर आने के लिए, आपका ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching pharma MCQ hub.